हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Stock Market University के मार्केट एनालिसिस वाले वीडियो में। कल के दिन हमने देखा था, यानी कि पिछले वीडियो में हम यहाँ पे खड़े हैं, बिल्कुल ऑन the verge है मेक it और ब्रेक it वाले पॉइंट पे। <coughs> एग्जिट पोल आया, एग्जिट पोल में देखा कि बीजेपी को 350 के आसपास एनडीए के साथ मिलके अच्छी खासी लीड मिल रही है, वो अच्छी खासी सीट आ रही है, यानी कि ऑलमोस्ट कंफर्मेशन की ओर है, क्योंकि सारे एग्जिट पोल ने यही शो किया है। सो ट्रेंड क्लियर कट है कि बीजेपी आ रही है। तो मार्केट ने किसी को मौका दिया नहीं और मार्केट आप देख रहे हैं कितना पागलपंती की ओर चल रही है, मतलब ओपनिंग से वो कितना अच्छा भाग रही है। ये पॉइंट हुआ, यानी कि जो हमारा कंसेप्ट था पहला कि मौका नहीं मिलेगा किसी भी हाल में, वो क्लियर कट यस हुआ। दूसरा पॉइंट हमने एक और नोटिस किया था, क्या बात हुई थी कि या तो ये मार्केट पहले गिरेगी या तो इसको और ऊपर जाना सितंबर में गिरेगी। तो ये वाला कंफर्म हो गया कि अब हम यहाँ से नहीं गिरने वाले, हम आगे जाएंगे, ऊपर जाएंगे और सितंबर में गिरेंगे। पॉइंट नंबर टू ये, ये बात होती है अगर मार्केट ऊपर जाएगी तो उसका सबसे बड़ा लीडर कौन होगा, Banknifty. आप देख लीजिए आज कितना ज़्यादा बड़ा हुआ है और सबसे बड़ा जो कम चलेगा वो होगा स्मॉल कैप। आप सामने देखिए स्मॉल कैप का भी देख लीजिए, जितनी भी प्रिडिक्शन हमने मारी थी सबकी सब सही निकल रही है और आप देख भी रहे हैं। अब पॉइंट होगा कि अब करें क्या। सी यहाँ पे क्लियर कट एक चीज देखने को मिल रही है कि mid cap specially small cap सिर्फ और सिर्फ सिलेक्टिव स्टॉक ही चल रहे हैं, सब नहीं चल रहा है। और जहां पर देखेंगे लार्ज कैप में, लार्ज कैप में सब में अच्छी खासी जगह बनी है अप ट्रेंड की। तो जो दिख रहा है कि अब कमिंग जो ट्रेंड आने वाला है सितंबर तक, उसमें large cap will be the top leader, ये आप समझ के रख लीजिए compare to small cap mid cap. एक दो महीना तो और चलेंगे, ये जून का भी जुलाई का भी large cap mid cap, mid cap कम लेकिन लार्ज कैप सबसे ज्यादा आपको रिटर्न देंगे। तो इसमें अभी आपको मैं जो बोलने जा रहा हूं आप सुनिएगा आराम से, और अभी ड्यूरिंग the market video डालने का मतलब भी यही है कि अगर आपके पास heavy small cap mid cap का पोर्टफोलियो है तो आप सोच सकते हैं प्रॉफिट बुक करके थोड़ा बहुत लार्ज कैप के अंदर अपना एक्सपोजर बढ़ाने के लिए। कुछ भी समझ में ना आए Nifty बीस या बैंक बीस भी आप ले सकते हैं, कुछ भी अगर समझ में ना आए तो इवन ये भी आप ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि जितना आज आपको मिला है अच्छा खासा ये, और जिस तरह विक्स भी गिरी है ये दिखा रहा है कि इसको क्लियर कर पता है क्या होने वाला है। और 350 सीट का अनुमान लेके ये मार्केट आज बढ़ी है, थोड़ा बहुत और भी शॉर्ट कवरिंग यहाँ पे आएगा, आप देखिएगा। चीज क्या है कि कल है रिजल्ट डे, अगर रिजल्ट थोड़ा बहुत भी इधर उधर आया कि 350 की जगह 320 या 300 आ गई, समझिएगा मैं बात कर रहा हूँ वो, तो ये जितना भी आज इसने उगला है अच्छा खासा कल वापस नीचे निकल आएगी, क्योंकि अभी ये मान के चल रहे कि 350 है तो ऊपर ही आने वाली है। अगर ये 400 पार चले जाते, समझिएगा 400 पार दोनों मिला के, तो ये ऐसी जो मूव आज आपने देखा वो सेम टू सेम मूव कल भी आएगा।
और अगर जैसा इनलाइन रिजल्ट रहे तो मार्केट स्लाइटली थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग दिखाएगी। तो चांसेस ज्यादा ये कि मार्केट होल्ड कर सकती है, थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग कल के दिन दिखा सकते हैं, आने वाले एक दो दिन और दिखा सकते हैं। चीज ये है, अल्टीमेटली ट्रेंड इसका ऊपर का ही रहेगा, ये कंफर्मेशन हो गई है, समझिएगा। तो मेरे ख्याल से अब आप जो कर सकते हो है कि थोड़ा बहुत अपना एक्सपोजर लार्ज कैप की ओर शिफ्ट कर सकते हैं, ये आपके लिए एडवाइजेबल रहेगा। ये मैं खुद भी आज रीबैलेंस करने वाला हूँ मेरे खुद के पोर्टफोलियो में, थोड़ा बहुत कि थोड़े बहुत स्मॉल कैप में प्रॉफिट बुक करके मैं लार्ज कैप की ओर थोड़ा बहुत शिफ्ट और इंक्लाइन हो रहा हूँ। तो यही वजह है मैं आज को वीडियो बनाने की कि आपके पास भी अगर हेवी स्मॉल कैप जो नहीं चल रहे, मेन चीज़ वो है कि सब नहीं चल रहा, ऐसा नहीं है, बहुत सारे चल रहे हैं। तो अगर आपके पास ये है कि बहुत हेवी वाले स्मॉल कैप्स हैं जो नहीं चल रहे हैं, तो उसमें थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुक करके, लॉस है तो नहीं निकालना है, प्रॉफिट है तो बुक करके आप लार्ज कैप की ओर थोड़ा बहुत इंक्लाइंड हो सकते हैं। बहुत सारे लार्ज कैप के स्टॉक का नाम पोर्टफोलियो में आपको ऑलरेडी कई बार टेलीग्राम में दे चुका हूं, तो उसमें तो आपको दिक्कत नहीं आनी चाहिए फॉर फाइंडिंग। वो सारे स्टॉक अच्छे उसके अंदर आप देख सकते हैं, डेफिनेटली अपना एक्सपोजर बढ़ा सकते हैं। चाहे तो कल बढ़ाएगा, चाहे तो दो दिन बाद बढ़ाएगा, लेकिन प्रॉफिट बुक थोड़ा बहुत तो आज आप करके जाइएगा, वो आपके लिए सही रहेगा in terms of small cap mid cap. Large cap है तो रहने दीजिएगा, चलेगा, ठीक है सर। और थोड़ा बहुत शिफ्टिंग की ओर बढ़िया चलेगा, बहुत ही बढ़िया मूव आया है, Nifty सही है। Nifty को अब यहाँ से किसी भी हाल में इसके नीचे नहीं आना है, बाईस आठ सौ के नीचे, ये समझ लीजिएगा। बाईस आठ सौ के नीचे अब Nifty को नहीं आना, प्रॉफिट बुकिंग भी आती है कल के दिन, मान लीजिए परसों के दिन आती है, तो भी वो यहाँ तक ही मैक्स टू मैक्स आनी चाहिए और वापस वो मुड़ देगा। अगर बात करें हम Banknifty की, उसमें तो बात की थी हमने कि जगह है ही नहीं नीचे की और ऊपर जाएगा। हमारा पचास हज़ार का टारगेट बता, जब ये चवालीस हज़ार से ऊपर निकला था दो तीन महीने पहले, तब टारगेट था कि पचास हज़ार तो मिनिमम मार्क करेगा। और आज हमने देख भी लिया कि कितना बढ़िया, और देखिए कितनी बढ़िया मूव भी आफ्टर इवन मार्केट ओपनिंग और थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग के बाद भी कितनी बढ़िया मूव आई है। तो ये सस्टेनेबल मूव है और रहेगा भी। सो टू वर्ड्स, अगर कुछ भी समझ नहीं आ रहा, Nifty Banknifty बीस ले लीजिए, वो भी बहुत सही रहेगा। बैंक बीस, अगर कुछ भी समझ नहीं आ रहा क्या लेना है तो बैंक बीस या फिर बैंक हाईवे स्टॉक भी आप ले सकते हैं। स्मॉल कैप में जैसे बताया कि चलेगा, चल तो रहा है, देखिए वैसे भी ढाई परसेंट ऊपर है, आधे परसेंट का डिफरेंस है Nifty से, लेकिन डिपेंड है कि आपके पास स्टॉक्स कौन से हैं, मेजर डिपेंडेंट वो है। अगर प्रॉफिट बुकिंग कल मार्केट में आती है तो small cap will be top loser हो सकता है, ये समझिएगा। अगर कभी मार्केट में आएगी profit booking, small cap will be top loser, ये समझिएगा आप। पोर्टफोलियो लेवल पे ज्यादा होगा। मिड कैप अच्छा चल रहा है, मिड कैप का कोई दिक्कत नहीं था ज़्यादा। मेन दिक्कत है स्मॉल कैप क्योंकि बहुत चल चुका है, और जो हम जा रहे हैं अभी ऊपर के ट्रेंड में, हमको वापस एक बार नीचे आना इस साल के अंदर। अभी तो हम बहुत ऊपर जाएंगे, पच्चीस छब्बीस के आसपास जाएंगे, लेकिन चीज़ क्या है कि जो पूरा ट्रेंड नीचे से चला है पंद्रह हज़ार आठ सौ के बाद जो ट्रेंड चला है उसमें मेजरली परफॉर्मेंस आप देखेंगे बहुत ही बढ़िया performance small cap mid cap का ही है।
आप अगर देखे होंगे तो लार्ज कैप इतना चला ही नहीं है, और अगर बहुत ऊपर जाना है, वहां से अच्छा खासा करेक्शन देना है, तो लार्ज कैप में जगह होनी चाहिए। इसीलिए ये लास्ट फेज में लार्ज कैप बहुत ही अच्छा परफॉर्म करेंगे। ये बात हम ऑलरेडी कर भी चुके हैं कि लास्ट वाले फेज में तो लार्ज कैप को आगे बढ़ना ही बढ़ना है, कोई और रीजन है ही नहीं, उनको बढ़ना पड़ेगा क्योंकि जगह बनानी पड़ेगी तभी गिर पाएंगे। अगर जगह ही नहीं होगी गिरने की तो जो गिरेंगे कैसे? तो ये भी चलेंगे आखिर के फेज में, तो ये भी बहुत भागेंगे, लेकिन अभी कंपेटिटिव स्टडी करेंगे तो इसमें सेफ्टी भी ज़्यादा है और पॉसिबिलिटी ज़्यादा है कि आपको अच्छा खासा ट्रेंड दे पाए। तो I hope आप इसमें क्लियर हो गए होंगे कौन सा स्टॉक बढ़िया है, उसका भी वीडियो आएगा, लेकिन वो आफ्टर मार्केट वीडियो आएगा, उसके लिए मुझे फाइंड करना पड़ेगा बहुत ब्रेकआउट वाले स्टॉक। आपको बहुत ही अच्छे ब्रेकआउट वाले स्टॉक में दिया था पिछले वीडियो में, ये देखिए कितना बढ़िया मूव दे रहे हैं वो। देखिए ये एक स्टॉक को छोड़ के बैंक में तो एंट्री मिली ही नहीं होगी आपको। अगर पैटर्न देखेंगे पाँच परसेंट वो ऊपर है, पीएस देखेंगे बारह परसेंट ऊपर है, उसको तो मैं छाती ठोक के बोला था कि परफेक्ट निकल जाएगा। एनएमडीसी तीन परसेंट ऊपर है, यूनियन बैंक छह परसेंट ऊपर है। देखिए ये बोला था आपको फटने के लिए रेडी है, आज के दिन ही फट गया, कैसा मस्त फट गया। देखिए ये आईडी पर ही दो परसेंट ऊपर है। तो सारे के सारे बहुत बढ़िया आपको रिटर्न दिए हैं विद इन शॉर्ट स्पान। ऐसा ही स्टॉक आपके लिए आज भी वीडियो आएगा, तो अगर वो वीडियो चाहिए तो मुझे जरूर कमेंट बताएगा, और ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा कि नहीं मुझे जरूर बताएगा। धन्यवाद।